सोही निवश्यका दोस्तों आप सभी का एक और ने एपिसोड में स्वागत है जिसमें आपको दिखाता हूँ बैस्टाइम आप नीमल तीम याज जिसमें बहुत ही कम यहाँ पर आपको कस्टमाज़िशन देखने को मलता है होम स्क्रीन में लेकन उससे ही दुगना जादा अंदर नहीं देखने को मिल लेकिन जैसे ही आप यहां पर लॉक स्क्रीन में जाओगे ना खूब भर के आपको जस्टमाइजिशन करने का ऑप्शन मिल जाता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले अभी देख आपने यहार हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं जो कि ठीक है क्योंकि मुझे यही वाले काफी अची लगती है क्योंकि सिंपल रहता है तो जादा बैटर रहता है यहां पर एक चीज काफी अची सरीके से आप नोडिस कर सकते हो कि जो आइकन में चींज देखने को मिलते हैं वह किते कूल लगते है यार आइकन इसके काफी जाधा अच्छ है और आपको यहाँ पर ओल सेफ के देखने को मिलते हैं राउंडड़ करॉनर वाले जो की बहुत ही अच्छा को एक मिनिमल लूक देते हैं यहां पे चलते है जो highlighting है है वो है इसकी खूल की स्क्रिण खूल देखने को मिलती है और अगर आपको नहीं पता है तो ये लॉक्त खूल की समें आपको ऑइसी ही देखने को मिलती है always on display के अंदर रेडिमी के अगर आपका ख़र रेडिमी का कोई भी डिवाइस है तो उसमें अगर आपको Always On Display देखने को मिलता है तो उसमें आपको इसी तरीके का आपको देखने को मिलता है Always On Display के अंदर लेकिन यहां पे आप इसको फुल तरीके से कस्टुमाइज कर सकते हैं उससे पहले आपको दिखा दूँ कि आप सिंपली स्वाइप लेफ करके इसको चाइनीज में पूरा इंग्लिश में कर देते चाइनीज से तो जाड़ा बैटर रहे था क्योंकि कभी भी इसमें काफी सारे आप्शन आपको चाइनीज में देखने को मलते हैं जो भी आप कस्टुमाइज करो जैसे कि की सा सीमा लिका हुआ है I don't know क्या है लेकि यहां पर आपको चोड़ा सा बार दिखेगा आपको इस पर टैप करना है तो यहां पर निकल के आजाएगा फुल तू भरा हुआ कस्टुमाइजेशन जो कि आप यहां पर अपने हिसाब से कस्टुमाइज कर सकते हो तो यहां पर पहले तो इस तरीके का कुछ देखने को मि ओठंड हूं तो इस तरीके से इसका एनिमेशन भी आता है वीडियो फोकस नहीं कर रहा है तो फिर से आपको देखाता हूं तो इस तरीके का आता है उसके लाव आपको कही सारे और भी ओल्पेपर वगएरा देखने को मिल जाते हैं तो आइफोन वाला भी आपको वाल-पे तुभी तसको दिखाता हूं तो इस तरीके से आपको यहां पे देखने का मुलता है And then again आपको इसके लवाँ अपको यहां पर और भी सारी सेटिंग को चेंज गर सकते हो Clock के डिजाइन को आप यहां पर चेंज कर सकते हो यहाँ पर आप इसके clock के time को भी जो color है उसको भी change कर सकते हो तो आपको इसका भी option इसके अंदर देखने को मलता है जो कि काफी अच्छा है यहाँ पर आपको option रहे जाता है जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर clock का color आप अपने हिसाब से change कर सकते हो अब मैंने यहाँ पर देखो इससे मिलता जुलते जो आई से है उससे यहाँ पर color लगा दिया है कितना cool आपको यहाँ पर देखने को मिलता है उसके लावब आपको कई सारे देखने को मिल जाएंगे उसके बाद आपको यहाँ पर music option और यहाँ पर आपको finally weather देखने को मिल जाता है तो full to customization और बहुत ही कम customization भी कह सकते हो आपको देखने को मिलती है यह minimal theme तो इस theme का नाम क्या है तो इस theme को आपको यहाँ पर दिखाता हूँ theme store में चलके तो theme store यहाँ पर हम open करते हैं and my account में जाएंगे themes में जाएंगे तो आपको यहाँ पर यह theme देखने को मिल जाएगी जिसका नाम है nice DR आपको इसको simply search करना है nice करके और first page पर ही आपको यह theme देखने को मिल जाती है तो link अगर मुझे मिलता है तो मैं आपको ज़रूर से share कर दूँगा अगर आप simply search भी कर लोगे तब भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी और उसके लबाव इसके अंदर इस तरीके का charging animation भी आपको दिखाई देता है जब आप अपने phone को charge करते हो तो overall देखा जाए काफी cool काफी अच्छी minimistic theme आपको यह देखने को मिलती है अगर आपको theme पसंद आई तो please video को like कर देना comment कर दो अगर कोई भी आपको सजाओ या आपको कोई भी theme suggestion है और साथ ही साथ हमारे telegram group को भी जरूर जोइन कर लेना मिलता हूं अपने वीडियो में तब तक लिए take care bye bye see you next video लोग बहुत काफी करते हैं